So hello and welcome back to my channel The Education Hub. तो आज हम कंटिन्यू करेंगे अपनी arts in education का न्यू टॉपिक जो कि है educational thinkers on art in education. यानी कि जो भी हमारे educational thinkers हैं वो क्या सोचते हैं Education में arts इंटीग्रेट हो तो। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे अपने educational thinker Rabindranath Tagore के बारे में, जिन्होंने अपने आर्टिकल my picture में बोला था the world of sound is a tiny bubble in the silence of the infinite. यानी कि जब बहुत दूर तक शांति ही शांति होगी और साउंड का एक छोटा सा हिस्सा होगा तो वो एक टाइनी बबल की तरह काम करेगा। वो बोलते हैं कि ये जो यूनिवर्स है इसमें जो लैंग्वेज होती है वो बस एक जेस्चर की तरह काम करती है और अगर उसमें एक वॉइस दे दी जाए तो वो अपने आप को पिक्चराइज करती है और एज अ डांस फॉर्म में आ जाती है। वो बोलते हैं कि जो पिक्चर होती है उसमें साउंड के आते ही वो एक मूवी की तरह काम करने लग जाती है। वो ये भी बोलते हैं कि आर्ट एक ऐसे गेस्ट की तरह है जो एक बार अगर आ गया तो वो हमेशा की तरह वहीं रह जाता है। Art is the guest that comes and remains, फिर वो नहीं जाता। और आर्ट एक इन्वेंटिव इनवेटेबल पार्ट है हमारी लाइफ का जिसको हम सेपरेट नहीं कर सकते। टैगोर कहते हैं the world speaks to me in colours, my soul answer in music. बोलते हैं कि ये जो वर्ल्ड है मुझसे बातें करती है कलर्स में और मैं उनका रिप्लाई करता हूँ म्यूज़िक में। मेरा आंसर जो होता है वो म्यूज़िक में रिप्लाई करता है। नेक्स्ट हम देखेंगे कि Devi Prasad क्या बोलते हैं म्यूज़िक arts के लिए। तो वो बोलते हैं कि इससे हमें एस्थेटिक्स दिखाई देती है अपने सराउंडिंग में। एस्थेटिक्स का मतलब हमने पहले ही पढ़ा था कि फीलिंग, हमारी लव, हमारा हैप्पीनेस, हमारा सॉरो, ये हम सराउंडिंग्स में ऑब्जर्व कर पाते हैं आर्ट के थ्रू। और वो ये बोलते हैं इससे हम नेचर के प्रति जानते हैं, अवेयर होते हैं, अपनी आइज़ को ट्रेन करते हैं, हमारी लाइफ में बहुत ज़्यादा ग्रेस होता है, हमारी लाइफ इंप्रूव होती है। वो बोलते हैं कि जो बच्चे हैं वो आर्ट को एज अ जॉय देखते हैं, खुश होते हैं बच्चे arts के प्रति। वो लैंग्वेज को की तरह यूज़ करते हैं आर्ट को, वो कम्युनिकेशन कर पाते हैं। वो बच्चे का माइंड बहुत ज़्यादा इमेजिनेटिव माइंड होता है तो वो इमेजिनरी अपनी चीज़ें दिखा सकते हैं। वो बोलते हैं कि बच्चे अपने आप को सेल्फ सेल्फ एक्सप्रेस कर सकते हैं। तो ये तो Devi Prasad के थॉट्स थे। अब हम पढ़ेंगे Elliot Eisner के। तो वो कहते हैं कि जो आर्ट है इससे हमें क्वालिटेटिव रिलेशनशिप्स के बारे में पता पड़ता है, यानी कैसी क्वालिटी है रिलेशनशिप्स की हमारे नेचर में। वो बोलते हैं कि ये इनवेटेबल पार्ट है, जैसे कि Rabindranath Tagore ने भी बोला था। ये बोलते हैं लुकिंग टू the medium, यानी संसार को देखने का नज़रिया होता है आर्ट। और वो बोलते हैं aesthetic satisfaction that the work itself make possible. इससे बोलते हैं कि अपने काम को करने के लिए जो सेटिस्फैक्शन हमें आर्ट के थ्रू मिलती है, जैसे कलर्स हो गया, हम डिफरेंट डांस फॉर्म्स हो गए, तो इससे हम बहुत इजीली लर्न कर पाते हैं और हमारी आइज़ को बहुत ज़्यादा सेटिस्फेक्शन मिलती है। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे John Dewey के बारे में कि John Dewey क्या बोलते हैं arts के लिए। तो John Dewey बोलते हैं कि जो आर्ट है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है हमारे कंटेक्स्ट में। ये सोसाइटी के वेलफेयर के लिए डेवलप करी गई है। इससे बच्चों का फियर रिमूव होता है, बच्चे एम्पावर होते हैं और जो बच्चों को सिखा रही हैं वो टीचर्स भी बहुत ज़्यादा एम्पावर होते हैं, वो क्रिटिकली एनालाइज कर पाते हैं। बच्चों के अंदर डेमोक्रेसी की भावना इनकरेज इम्प्रूव होती है, इनकरेज होती है arts के थ्रू। बच्चे रिस्पॉन्सिबल फीलिंग को भी अपने अंदर डेवलप्ड करते हैं।
तो अब नेक्स्ट हम पढ़ेंगे विक्टर लोफेल्ड के बारे में, वो क्या कहते हैं arts Education के बारे में। तो वो बोलते हैं कि जो Education में आर्ट का बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस होता है, इससे बच्चे कंट्रोल्ड होते हैं। बच्चे six, four to six years की एज में बच्चे को बहुत ज़्यादा आर्ट Education पे फोकस किया जाता है। वो बोलते हैं having experience the devastating effect of rigid dogmatism and disrespect for individual difference. वो ये बताते हैं कि जैसे कि हम देखते हैं आजकल बहुत सारे डिफरेंसेस देखे जा रहे हैं, तो arts उन डिफरेंसेस को ओवरकम करता है, हर एक चीज़ के प्रति वो एनकरेजमेंट की भावना को बहुत ज़्यादा डेवलप करता है। इसलिए वो बोलते हैं कि आज के टाइम में प्रेजेंट डे वर्ल्ड में arts की बहुत ज़्यादा नीड होती है। तो ये तो विक्टर के थॉट्स थे। अब हम पढ़ेंगे हॉवर्ड गार्डनर क्या कहते हैं। हॉवर्ड गार्डनर भी कहते हैं कि ये आर्ट हमारी लाइफ में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, इससे इंटरपर्सनल स्किल्स जो है हमारी डेवलप होती है, इससे बच्चों को फील्ड ट्रिप्स करवानी चाहिए, क्लासरूम कम्युनिटी में डिस्कशन होने चाहिए। इससे इंटरपर्सनल जो स्किल होती है हमारे अंदर की, इंटरपर्सनल यानी हमारे खुद के अंदर की फीलिंग्स, हमारी स्किल्स वो डेवलप होती हैं। नेक्स्ट से बोलते हैं इंट्रापर्सनल इंटेलिजेंस, यानी एक दूसरे के साथ इंटेलिजेंस डेवलप होती है। जैसे बच्चे स्केच बुक्स बनाते हैं तो इससे वो अपना प्रोजेक्ट कंप्लीट करते हैं तो उनकी इंटेलिजेंस भी बढ़ती है। और वो लास्टली कहते हैं students will grow in naturalistic intelligence. Students nature को सी-, देख के, नेचर में रह के बहुत ज़्यादा अपने आप को डेवलप करेंगे। तो हॉवर्ड गार्डनर ये कहते हैं arts in education के बारे में। सो, आज की वीडियो में हमने डिफरेंट educational thinkers जो कि Rabindranath Tagore, Devi Prasad, Elliot W Eisner, John Dewey, Victor, Howard Gardner के बारे में हमने पढ़ा कि उनका क्या ओपिनियन है, क्या उनकी थॉट है आर्ट को लेके कि Education में arts कितना इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप लोगों के कोई भी डाउट्स है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। And if you like watching the Education Hub videos तो do subscribe to my channel. Thanks for watching.